कार है Manish Kashyap, उनके बारे में आप क्या कहेंगे? Manish Kashyap को तो आप जानते होंगे, एक युवा हैं।
हाँ, Manish Kashyap के बारे में तो हम सुने हैं और जाने भी हैं।
जी।
अच्छे पत्रकार हैं। वो जब तक पत्रकार थे ना तब तक बेचारे को कोई दिक्कत नहीं हुआ, लेकिन जब थोड़ा मोड़ा इधर उधर नेता नेताओं को लगा कि नहीं राजनीति में भी इंटरफेरेंस कर रहे हैं तो परेशानी उनके ऊपर आ गई है।
जी। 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 और आइए हम इनसे मिलवाते हैं और जानते हैं कि क्या चल रहा है कुचायकोट में। तो सबसे पहले विधायक जी आपका स्वागत है।
धन्यवाद है आपको।
जो कुचायकोट की जनता है और GOPALGANJ की जनता है, आपको बाहुबली क्यों कहती है?
इसलिए कहती है कि मैं जनता का काम करता हूँ, जनता का हमेशा जनता के बीच में रहता हूँ, तो मैं जनता का बाहुबली हूँ, न कि किसी राइफल बंदूक का बाहुबली हूँ।
जी। जी।
पहले ये जान लीजिए।
जी।
लोग बाहुबली कहता है तो बाहुबली कई तरह के बाहुबली होते हैं, तो उस सब लदर बदर वाले बाहुबली हम नहीं हैं, हम हाथ जोड़ने वाले और जनता के बीच में रहने वाले बाहुबली हैं।
जी। जी।
अगला सवाल क्या है बताइए।
अ, जैसे कि, अ, जो कि कुचायकोट विधानसभा है, बहुत सारे युवा बेरोजगार हैं, उनके बारे में आप क्या सोच रखा है आपने?
देखिए, तो केवल हमारे सोचने से बेरोजगारी दूर नहीं हो सकता है, इसके लिए सरकार को सोचना पड़ेगा।
जी। जी।
और हमारे नेता नीतीश कुमार जी हैं, आज महागठबंधन की सरकार चल रही है जिसमें तेजस्वी जी हैं, मांझी जी हैं, सात दलों को मिलाकर के महागठबंधन हुआ है और बेरोजगारी पर भी हमारी सरकार काम कर रही है।
जी। जी।
बहुत लोगों को नौकरी मिल, मिल, मिल भी रहा है और आगे भी नौकरी मिलेगा।
जी, अ, तेजस्वी जी ने एक वादा किया था 20 लाख रोजगार देंगे, तो उस रोजगार का क्या हुआ? आप भी उसी, उम, उसी पार्टी में मिले हुए हैं, तो 20 लाख रोजगार का क्या हुआ? बिहार के युवा ये जानना चाहते हैं। आपसे भी काफ़ी युवा प्रेरित रहते हैं।
देखिए, हम उस पार्टी में मिले हुए नहीं, हम उसी पार्टी के हैं।
जी, हाँ जी।
हम मिले हुए नहीं हैं, हम उसी पार्टी के हैं, हम ही से पार्टी है वो।
जी, जी। जी।
तो हम कहीं और से तो गए नहीं।
जी।
हमारे नेता नीतीश कुमार हैं और हमारे नीतीश कुमार हैं, सब दलों ने सम्मिलित हुआ है, मर्ज कर लिया है, तो भाई महागठबंधन हुआ।
जी। मर्ज कर लिए। जी।
तो हमारे नेता पहले ही बताइए बिहार में क्या था? कुछ था? कुछ नहीं था।
जी।
लेकिन जब से नीतीश कुमार जी ने इस बिहार में अपना सत्ता संभाले तब से बहुत सा काम हुआ है।
जी।
अब जहाँ तक रहा बेरोजगारी का, ये भी, इसका भी समाधान होगा। हमारे नेता इस पर भी मंथन कर रहे हैं, चिंतन कर रहे हैं।
जी।
आने वाले समय में जो भी हमारे नौजवान बेरोजगार घूम रहे हैं उनकी भी व्यवस्था की जाएगी ताकि उनको रोजगार मिले।
अ, चलिए एक कड़वा सवाल आपसे जान लेते हैं। और ये जो मीरगंज का चीनी चीनी मिल है और जो कुचायकोट, अ, जो, अ, सासामुसा का चीनी मिल बंद पड़ा है, जिससे बहुत स-, अ, सारे लोग बेरोजगार हो गए हैं, तो वो चीनी मिल, मिल का आवाज़ आप, अ, सदन में कब उठाने वाले हैं?
एक हज़ार बार उठा चुके हैं। देखिए, देहात में लोग कहता है कि गाय नहीं लगेगी, अगर मैं गाय ना लगी तो बीस गो उपाय बा, बछड़ा ना पी तो कौन उपाय बा।
जी। जी।
वही स्थिति उस मिल के साथ हुआ है, सासामुसा मिल के साथ।
जी।
हमारी सरकार भरपूर सहयोग कर रही है उस मिल को चालू करने के लिए, लेकिन जो उसके मालिक हैं उनका आपसी कुछ बंटवारा लेकर के वो लोग आपस में फंसे हुए हैं और मिल को भी उन्होंने बर्बाद कर चुका है।
जी। जी।
अब मिल चलने की स्थिति में नहीं है। लेकिन हमने ऐसे एक महीना पहले मुख्यमंत्री से भी मिले थे, प्रधान सचिव से भी मिले थे, मैंने लिखित में भी दिया, मिल चले ना चले मतलब उससे अभी हमको नहीं है।
जी। जी।
सबसे पहला चीज़ है कि लगभग तैंतीस करोड़ रुपया जो किसानों का बकाया पैसा है वह मिल मालिक भुगतान करें।
जी।
हमारी सरकार भी उनको लोन देने के लिए तैयार है, लेकिन वो बोलते हैं कि नहीं भी हमारे मजहब में लोन अच्छा नहीं लोग कहता है, तो वो लोन नहीं लेते हैं। तब इसका क्या उपाय है बताइए।
जी। और चलिए एक अ, पत्रकार हैं मनीष कश्यप, उनके बारे में आप क्या कहेंगे? मनीष कश्यप को तो आप जानते होंगे, एक युवा हैं।
हाँ, मनीष कश्यप के बारे में तो हम सुने हैं और जाने भी हैं, अच्छे पत्रकार हैं।
जी। तो उनको एक अ, जैसे प्रताड़ित किया जा रहा है, जैसे कुछ दिन पहले आपको भी प्रताड़ित किया गया है, तो उसके बारे में आप क्या कहेंगे अभी?
अभी तो हम प्रताड़ित नहीं हैं, और तो राजनीति में रहने पर होते जाते रहेगा, उतना तो चलेगा।
जी, जी, जी।
तो देखिए, वो जब तक पत्रकार थे ना तब तक बेचारे को कोई दिक्कत नहीं हुआ, लेकिन जब थोड़ा मोड़ा इधर उधर नेता नेताओं को लगा कि नहीं राजनीति में भी इंटरफेरेंस कर रहे हैं, तो परेशानी उनके ऊपर आ गई है।
जी। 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 तो कहीं ना कहीं वो मुख्यमंत्री का उम्मीदवार बोले कि हम मुख्यमंत्री का एक सौ अस्सी दिन में गिरा देंगे, इसलिए ये ये कार्रवाई की जा रही है।
अब देखिए, उनके कहने से नहीं एक सौ अस्सी दिन में सरकार गिर जाएगा हमारे, इतना मैंने बच्चा का खेल है का सरकार बनाना बिगाड़ना।
जी, जी।
चलिए, वो कहते हैं कहें, उससे कोई दिक्कत नहीं है, उनका अपना एक है, अच्छा है, अच्छे आदमी है बढ़िया।
न कहीं ना कहीं आप कहीं ना कहीं मनीष कश्यप को आप समर्थन करते हैं।
अब चलिए, हर काम बोलने से नहीं ना होता है, सब कुछ बोलिए कि थोड़े किया जाता है।
जी। और कुचायकोट के जो जनता है, जो आपको भगवान रूपी जनता मान मतलब जो आपको भगवान मानते हैं, उनको क्या मैसेज देंगे?
नहीं नहीं, जनता हमको भगवान नहीं मानते, हम जनता को भगवान मानते हैं।
जी।
हम तो एक सेवक हैं यार, हम अपनी जनता को खुद भगवान मानते हैं, वो हमको कैसे भगवान मान लेगी? और सेवक कहीं भगवान होता है? दिन भर पतल गिलास उठाते हैं, दिन भर चाय पिलाते हैं, खाना खिलाते हैं, ये तो हम भगवान थोड़े हो गए। भगवान हमारे लिए वो है जिसका सेवा किया जाता है, भगवान वो न होता है।
जी। जी।
सेवा करने वाला कैसे भगवान हो? हम तो सेवक हैं, हम तो एक जनता के सेवक हैं।
जी।
और आज हम लोग के सामने महागठबंधन के प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं, एक वीरेंद्र नारायण यादव जी हैं और दूसरा आनंद पुष्कर जी हैं।
जी।
हम लोग इसी में लगे हुए हैं।
तो इसका आपने मीटिंग बुलाया था, बहुत सारे आपके जो क्षेत्र के लोग थे आए हुए थे और
इसमें देखिए, आम जनता को बुलाने से कोई फ़ायदा नहीं है।
जी।
इसमें जो है शिक्षक लोगों का चुनाव है, शिक्षक लोग हैं इसमें वोटर हैं, आज जो ग्रेजुएट पास हैं वे लोग वोटर हैं।
और जो ग्रेजुएट पास है जी।
बाकी इसमें हम लोग तो कहीं वोटर, बाकी आम जनता तो वोटर है नहीं।
जी।
जिसमें आपको जो ग्रेजुएट वाला जो चुनाव होने जा रहा है उसमें एक लाख दस हज़ार वोटर है, और जो शिक्षाविद वाला जो चुनाव होने जा रहा है उसमें दस हज़ार पाँच सौ वोटर हैं, पूरे पाँच जिला मिला करके, सिवान, छपरा, गोपालगंज, मोतिहारी और बेतिया, पाँच जिला हो रहा है, जिसमें महागठबंधन के प्रत्याशी आदरणीय नीतीश कुमार जी के प्रत्याशी आपको तेजस्वी जी का प्रत्याशी, जीतन राम मांझी जी का प्रत्याशी, जो भी हमारे गठबंधन के नेता हैं उनके प्रत्याशी ये लोग हैं।
जी। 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 जी।
और 31 तारीख को चुनाव है, उसमें हम लोग लगे हुए हैं। पार्टी का दिशा निर्देश मिला है, जो भी हमारे महागठबंधन के नेता हैं, मंत्री हैं, विधायक हैं, सांसद हैं, एमएलसी हैं, सब लोग लगे हुए हैं महागठबंधन के प्रत्याशियों को जिताने के लिए। हम लोग भी लगे हैं, जैसे कि हमारे श्री डॉक्टर वीरेंद्र नारायण यादव जी अभी एमएलसी हैं, उन्हीं का चुनाव फिर इकतीस तारीख को है।
जी।
स्वर्गीय केदार पांडे जी, उनका तीन साल अभी कार्य अवधि बचा हुआ है, उनके जगह पे उनके पुत्र आनंद पुष्कर जी चुनाव लड़ रहे हैं।
जी।
तो यही दोनों चुनाव इकतीस तारीख को है। उसी बीच हमने अपने कार्यकर्ता, शिक्षक सभी लोगों का मैंने यहाँ एक छोटा सा एक मीटिंग बुलाया और इस मैसेज को दिया गया।
जी।
बाकी इस समय से हम लोग लग गए हैं और इकतीस तारीख को हम लोग रहेंगे, हर जगह बूथ पे रहेंगे।
और चलिए जी।
जाएंगे तो लोग हमको पप्पुए पांडे ने कह के बुलाता है, कहाँ कोई कहता है पप्पू सिंह जी कहाँ हैं, तो जो जो है उसको लोग बुलाते हैं, उससे हमको, हम जात पात की राजनीति नहीं करते हैं।
जी।
मैं समाज को लेकर चलने का काम करता हूँ, हर धर्म को जोड़ करके लेकर बढ़ाने का काम करता हूँ। हाँ, ब्राह्मण हूँ, अच्छी बात है कि मैं ब्राह्मण हूँ और मुझे सौभाग्य है कि मैं अपनी जनता का सेवा करता हूँ, मैं एक सेवक के रूप में काम करता हूँ और आज भी करता हूँ और आगे भी करता रहूँगा।
जी। चलिए, आपने हमारे वीडियो के माध्यम से देखा कि हमारे साथ बाहुबली विधायक पप्पू पांडे जी उपस्थित थे। आप इनके बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। रखिए अपना खूब सारा ख्याल। नमस्कार, जय हिंद।